कि नमस्कार दोस्टी लिए आप शुक्राइब आपकरात है तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं एकर गूरुप डीक शेस बचे भ्यार्थियों की एक्जाम डेट के बारे में तो दोस्तों इसमें अपडेट ने कल किया है यहां से देख पा रहे हैं इसको देख लेते हैं सही से यहां से देख पा रहे हैं 22 September 2018 को आँ है आपको बताते हैं आपका एक्जाम डेट से सबस्के भीहारतिक जो 16 अक्टबर बाद जिनका एक्जाम होगा उनके बारे में बात करने वाले हैं आपको पूरी अपडेट देते हैं उससे पहले देख रहे हैं यहां जो है कुछ परिक्षा लिख link की संभावना हो गई है एक है कुछ दिया गया है परिक्षा के दो प्रबत्या आठ फरजी हो रहे थी वाइरल भी की संभावना है तीस सितंबर को जारी होंगे से सब देख रहें तीस सितंबर को जारी होंगी से परिक्षा तारीख है यानि से जो बच्छे भी परिक्षा की तारीख है सोले अक्टूबर के बाद उनकी परिक्षा की तारिखें 30 सितंबर के बाद जारी हो सकते हैं यहां देख पारें हेडलाइन में और नीचा देख लेते हैं कि आपडेट है इसमें इसमें लिखा वारा आरवी गुरूब के उन लाखों में दवारों का इंतिजार और बढ़ गया है जिनकी परिक्षाति थी परिक्षा सहरवास चिप्ट की डिटेल्स अभी जारी नहीं हुई है रेलवे ने घुष्णा की है कि 16 अक्टूबर के बाद परिक्षा तारिखें उन दवारों को 30 सितंबर को पता चलेगी मतलब है कि रील घूंग डग्रीक के लाखों परिक्षातियों की सहरवास चिप्ट की घौशना भी नहीं हुई है 9 सितंबर को केवाल नहीं उमिदवारों को परिक्षातिती वासला की घौशना की गई है कि परिक्षा 16 ठोबर तक है और देख रहे हैं अभी विद्वार यहां धियान रखे हैं कि वह अपने अपने एड्मीर कार्ट परिक्षा तिथी से चाहर दिन पहले ही डाउनलोड कर पाएंगे तो इसे से में मानिय 30 सितंबर को आपको परिक्षा तिथी जब जा रही होंगे तो उनका जो है एड्मीर काट 26 तारिक से डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगे तो जैसे एड्मीर काट डाउनलोड होना शुरू होएंगे या ओफिसियल नोटिस आएंगे तो आरवडिक तरब से तो मैं आपको सबसे पहले अपडेट करेंगो एनकेसी न्यूज पर तो यह सब्सक्राइब करना साथ ही घंटे बटन को बजा दना ताकि लेटेस्ट विए की नूटिशन आपको मिलती रहे फिर नेक्स्ट विए तब तक के लिए टेक क्यार गुर्वाएं